राम राम किसान भाइयों किसान भाइयों, आम के बाग में जो तीसरा छिड़काव होता है उसके बारे में आपको आज जानकारी देंगे। किसान भाइयों, आम की बागों में फूल से परागण की क्रिया अर्थात फूल से फल बनने की क्रिया लगभग पूरी हो चुकी है। आम आम की फसलों में काले भुनगों का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए आप थायमेथोक्सम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी का प्रयोग कर सकते हैं। ये कुछ अच्छी कंपनियों के जिनके मैं व्यापारिक नाम आपको बता देता हूँ, बता देता हूँ। जैसे Dhanuka agritech private limited company का अरेवा के नाम से आता है और Indoswiss chemicals private limited company का जिज्मो के नाम से आता है, सिंजेंटा प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का एकतारा के नाम से आता है। इसकी जो उपयोग दर मात्रा है, आप आधा ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसका घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। अर्थात यदि आप ये टैंकर टैंकर से धुलाई कर रहे हैं तो 2000 लीटर का यदि आपका टैंकर है तो उसमें आप साढ़े सात सौ ग्राम से 800 ग्राम की मात्रा 2000 पानी के लिए पर्याप्त होती है। आप इसका घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। <clears throat> जैसा कि हमने पहले बताया आपको कि आप धानुका कंपनी का ये ले सकते हैं जो कि अरेवा के नाम से आता है, इंडोस्विस केमिकल्स लिमिटेड कंपनी का जिज्मो के नाम से आता है और सिंजेंटा कंपनी का एकतारा के नाम से आता है। इसकी जो उपयोग दर मात्रा है 2000 लीटर पानी के टैंकर वाले में आप साढ़े सात सौ से 800 ग्राम प्रति 2000 लीटर पानी में इसका घोल बनाकर छिड़काव करने से आपके जो काले भुनगे हैं उसमें या अन्य किसी उड़ने वाले रस चूसक कीड़े का प्रकोप हो रहा है तो आप इसकी रोकथाम कर सकते हैं। इसके बाद में आप किसान भाइयों, यदि आपको थायमेथोक्सम 25 परसेंट नहीं मिल पा रहा है या आप इसका स्प्रे नहीं करना चाहते हैं क्योंकि पूरी तरह से आपका आम अभी जो परागण की क्रिया होती है वो आधी अधूरी रह गई है, तो आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव पाँच आठ परसेंट का प्रयोग आप कर सकते हैं। इसकी जो उपयोग दर मात्रा है वो आधा एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप इसका घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। ये भी आप Dhanuka agri tech private limited company का ही ले, जो कि मीडिया के नाम से आता है, और इंडोस्विस केमिकल्स लिमिटेड कंपनी का जो कि स्पेक्ट्रा के नाम से आता है। और उसके बाद में आप टाटा कंपनी का इसको टाटा मिडा के नाम से आता है ले सकते हैं। और साढ़े सात सौ एम एल प्रति 2000 लीटर टैंकर वाले पानी में आप इसका घोल बनाकर स्प्रे करने से आपके जो उसमें उड़ने वाले रस चूसक कीड़ों का प्रकोप हो रहा है वह नष्ट, उनको, उनकी रोकथाम की जा सकती है। किसान भाइयों, इसके बाद में यदि आपके आम के बगल बाग के फसल में काले भुनगे या हापुड़ जिसे बोलते हैं उसका प्रकोप बहुत अधिक हो रहा है तो आप सिंजेंटा कंपनी का जो कि थाइमक्सोम पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू जी का प्रयोग कर सकते हैं। ये डेढ़ सौ ग्राम 150 ग्राम प्रति 2000 लीटर वाले पानी में, वाले टैंकर में घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। ये सीएसएल कंपनी का जो कि सीएसएल कंपनी का जो कि आर्मी जीन के नाम से आता है और सिंजेंटा कंपनी का कैप कैडिस के नाम से आता है। इसकी उपयोग दर मात्रा मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। इसकी उपयोग दर मात्रा 150 ग्राम प्रति 2000 लीटर पानी में आप घोल बनाकर इसका छिड़काव करें। इसके छिड़काव से आपके उसमें जो काले भुनगे हैं या अन्य जो उड़ने वाले रस चूसक कीटों का प्रकोप आपकी फसल पर हो रहा है, उससे आप निजात पा सकते हैं। किसान भाइयों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को हमारे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।